आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमको क्वेश्चन दिया गया match the following column. So column first में रिएक्शन दिया गया, कॉलम सेकंड में इक्विवेलेंट वेट दिया गया है। सो सबको इक्विवेलेंट वेट के उसमें मैच करना। सो इक्विवेलेंट वेट का जो फॉर्मूला होता है, ठीक है, सो वो equivalent weight is equal to molecular weight, और यहाँ पर मॉलिकुलर वेट जो है क्वेश्चन में हर जगह मेंशन है M. So molecular weight divided by आपका एन फैक्टर, एन फैक्टर बोल सकते हैं, या टोटल जो है वो आपका ऑक्सीडेशन नंबर में जितना चेंज आ रहा है या ऑक्सीडेशन स्टेट में टोटल चेंज जो आएगा वो बता सकते हैं, या एन फैक्टर को वैलेंसी फैक्टर भी बोल सकते हैं, जितना चेंज आ रहा है वो आपका हो जाएगा। और यहाँ कॉलम सेकंड में आप देख रहे होंगे सबसे लास्ट में आपको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दिया गया है। सो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होते हैं, दूसरे को ऑक्सीडाइज करते हैं, मतलब खुद का क्या होता है, रिडक्शन होता है। सो इट सेल्फ रिड्यूसेस, खुद क्या होते हैं, रिड्यूस होते हैं, खुद, खुद का क्या होता है, रिडक्शन होता है, ठीक है। सो ये जो है आपका रिड्यूस होंगे, जो भी एलिमेंट मतलब जो भी आपका कंपाउंड है वो उसमें अगर वो ऑक्सीडेशन स्टेट है, अगर वो कम हुई है तो क्या होगा, रिडक्शन हो जाएगा। सो क्या होगा, उसका रिडक्शन हो जाएगा, तो जो वो क्या करेंगे, दूसरों को ऑक्सीडाइज करने का काम करते हैं, ठीक है। सो हम यहाँ पर क्या है, केमेनोफोर दिए गए। सो केमेनोफोर में पोटेशियम का क्या, क्या होता है, प्लस वन होता है, ये एल्कली मेटल है, हमेशा फिक्स है। और एम एन का जो है वो हम लोग एक्स मान लेते हैं, ऑक्सीजन का माइनस टू माइनस टू होता है ऑक्सीडेशन स्टेट, और ये फोर एटम्स हैं और टोटल जो है वो आपका जीरो है। सो यहाँ एक्स की वैल्यू जो आई प्लस सेवन आई। सो यहाँ प्लस सेवन ऑक्सीडेशन स्टेट हो, होते हुए यहाँ प्लस टू में जा रही है, तो क्या हुआ है, रिडक्शन हुआ, ठीक है। तो चेंज कितने का आ रहा है, फाइव का आ रहा है। जब ये रिडक्शन हुआ तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। सो ज-, जब आपका प्लस सेवन से प्लस टू जा रहा है, मतलब इक्विवेलेंट वेट कितना हो जाएगा आपका, ए का जो इक्विवेलेंट वेट आएगा वो कितना हो जाएगा, चेंज कितने का हुआ, फाइव का, तो एम बाई फाइव जो है इसका इक्विवेलेंट वेट हो जाएगा और ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। सो जो ए का मैच है वो आपका क्या हो जाएगा, एम बाई फाइव मतलब क्यू और साथ में आपका टी, ठीक है। अब इसके बाद जो है आपका बी का देखना है। सो बी जो है वो आपका M G C two O four, so magnesium जो है प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, तो सी टू ओ फोर जो है माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होंगे, और एम जी जो है इधर पर चेंज होके क्या है, मैग्नीशियम प्लस टू में ही है, तो चेंज आपका जीरो का हुआ, ठीक है। यहाँ भी प्लस टू में, इधर भी, और यहाँ सी ओ टू में आपका, जो है आपका कार्बन के ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है, प्लस फोर होती है। कैसे, कार्बन का एक्स मान लेते हैं, ऑक्सीजन का कितना होता है? Minus two into two is equal to zero. So X का वैल्यू कितना हो जाएगा? प्लस फोर, ठीक है। अब यहाँ सी टू ओ फोर की ए, ए, निकाल लेते हैं। तो सी टू ओ फोर में क्या है कि कार्बन का ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हम एक्स मानते हैं तो ये टू एक्स हो जाएगा, प्लस ऑक्सीजन का माइनस टू और into four is equal to कितना हो जाएगा? Minus two. सो यहाँ से एक्स का वैल्यू आ रहा है plus three. So plus three से ऑक्सीडेशन स्टेट जाके प्लस फोर में जा रहे हैं, किसके लिए? आपका एक कार्बन की वजह से। और यहाँ पर कितने हैं? दो कार्बन है। सो दो कार्बन के लिए आपका चेंज कितने का हो जाएगा? दो का हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक कार्बन के लिए आपका चेंज जो है वो एक का हो रहा है, सो दो कार्बन के लिए दो का हो जाएगा। सो इक्विवेलेंट वेट जो है बी का क्या हो जाएगा? एम बाई टू, ठीक है। और यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट जो है प्लस थ्री से प्लस फोर में जा रहे हैं, मतलब खुद का क्या हो रहा है? ऑक्सीडेशन हो रहा है, ठीक है। जब ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ए, जो है इसका मैच सिर्फ और सिर्फ क्या हो जाएगा? एम बाई टू, तो मतलब पी, ठीक है, ये भर हो जाएगा क्योंकि ये है नहीं है, टी है नहीं। इसके बाद K two C R two O seven, so K two C R two O seven में अगर हम निकालेंगे सी वाले में, सो पोटेशियम का प्लस वन, ठीक है, इंटू टू प्लस क्रोमियम का अगर एक्स मान लेते हैं तो टू एक्स हो जाएगा, प्लस ऑक्सीजन का माइनस टू इंटू सेवन, यहाँ से आ जाएगा आपका कितना? जीरो। तो एक्स इज इक्वल टू कितना आ जाएगा आपका? यहाँ से प्लस सिक्स आ जाएगा, ठीक है। अगर करते हैं तो K two C R two O seven में आपका प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में रहता है क्रोमियम, और यहाँ प्लस थ्री में गया, तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जाना क्या होगा, कितने का चेंज हुआ? थ्री का। जब थ्री का चेंज हुआ तो दो क्रोमियम से कितने का चेंज हो जाएगा? सिक्स का। तो इसका इक्विवेलेंट वेट कितना हो जाएगा? एम बाई सिक्स, ठीक है। सो जो आपका जो सी है उसका मैच क्या आ रहा है? एम बाई सिक्स आ रहा है, मतलब आर, और साथ में क्या है? प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जा रहा है, मतलब रिडक्शन हो रहा है खुद का, तो जो है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा। सो जो सी का है वो आपका टी भी हो जाएगा। इसके बाद आते हैं हम लोग डी पर। सो, यहाँ पर आपको सी आर ओ फाइव दिया गया है। सो सी आर ओ फाइव का जो स्ट्रक्चर होता है वो आपका इस तरीके से होता है, ठीक है, और यही स्ट्रक्चर से ही हम ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल सकते हैं, ठीक है, ठीक। सो, यहाँ पर आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन जो है इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। सो, इस बॉन्ड की वजह, सिंगल बॉन्ड की वजह से ये माइनस वन चार्ज कंटेन करेगा और जो क्रोमियम है उस पर प्लस वन। सो चार ऑक्सीजन है तो कितना हो जाएगा? प्लस वन इंटू फोर, तो प्लस फोर हो जाएगा। और यहाँ ऑक्सीजन जो है ये वाला डबल बॉन्ड में, तो ये माइनस टू चार्ज एक्वायर करेगा, ये प्लस टू। सो चार की वजह से प्लस फोर और प्लस टू ये, तो प्लस सिक्स ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है।
सो ये हो गया। इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें C R two O three में तो ये आपका प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट आता है, आप निकाल लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि हमने क्या किया, हर बार ऑक्सीजन का बता दिया, तो क्रोमियम आप निकाल ही सकते हैं। तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जा रहा है तो एक, एक क्रोमियम से आपका कितने का चेंज हो रहा है, थ्री का, तो इसका इक्विवेलेंट वेट कितना हो जाएगा, एम बाई थ्री, तो डी का जो है वो एम बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। सो एम बाई थ्री कहाँ पर है आपका, एस पर है, सो एस हो जाएगा। और यहाँ प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जाना मतलब रिडक्शन हो रहा खुद का, सो खुद, खुद का रिडक्शन हो रहा है तो मतलब जो है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेंगे। सो ये इसका आंसर टी भी हो जाएगा। सो ये हो गया आपका मैच। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।